Hello friend, welcome to my channel Choti Si Rasoi. आज मैंने 40 मिनट में ऐसा क्या लंच बॉक्स उनको दिया और बच्चे को भी, जो कि वो एकदम अच्छे से खुश हो गया खाते खाते, और हस्बैंड भी खुश हो गए, बच्चे भी खुश हो गए और healthy भी था काफ़ी। तो आप इस वीडियो में पूरा ज़रूर देखिएगा, आपको पता चलेगा कि आप फटाफट टेस्टी खाना कैसे सिंपल तरीके से बना सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको Baigan दिख ही रहा है, तो आज मैं Aloo Baigan ki sabji बना रही हूँ। किस तरह से बना रही हूँ वो इस वीडियो में, तो आप ज़रूर देखें, पसंद आएगा तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। यहाँ पे सरसों का तेल मैंने ले लिया था थोड़ा सा, जिसमें मेथी और हल्दी का तड़का लगाया है। आलू मैंने तुरंत धो के डाला, इसलिए हल्दी डाली, जिससे ये ना चटक के बाहर नहीं आता है। धुल के तुरंत डालिएगा, थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिएगा, इसमें इससे कलर भी अच्छी आ जाती है। जब ये हल्का लाल हो जाएगा ना, तब हम इसे निकाल लेंगे। तो मैंने यहाँ पे मीडियम टू हाई फ्लेम पे थोड़ा लाल कर लिया है, क्योंकि टाइम कम रहता है तो ऐसे ही मैं बनाती हूँ। कभी-कभी तो मैं कुकर में बनाती हूँ बहुत सिंपल तरीके से। आज मैं थोड़ी सी अलग आपके लिए Baigan की recipe लेके आई हूँ। तो Baigan को भी हम हल्का भून लेंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं ये हल्का सॉफ्ट हो गया है। Baigan को भूनने में भी बिल्कुल ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, कम ही टाइम में हो जाता है। ये भी मैंने मीडियम फ्लेम पे ही भुना है। साथ में मैं यहाँ पे और थोड़ा सा तेल डाली, एक डेढ़ चम्मच के आसपास। इसमें थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी राई और साथ में मैं एक मिर्ची तोड़ के इसमें डाल दे रही हूँ। इसी के साथ में मैं एक प्याज बारीक कटा हुआ इसमें डाल दूँगी। प्याज हमारा अच्छे से भुनेगा और देख रहे हैं फ्लेम मैंने थोड़ा हाई रखा क्योंकि मैं यहीं पे कंटिन्यू काम कर रही हूँ, तो इसको अच्छे से चलाते रहूँगी। बीच में मीडियम कर दी क्योंकि हमें मसाला पीसना था। तो दो हरी मिर्च, थोड़े से लहसुन, थोड़े से अदरक मैंने लिया है। इसी के साथ में मैंने एक टमाटर लिया है। अगर अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट है तो आप टमाटर को बारीक कट करके डाल सकते हैं, या फिर अदरक लहसुन मिर्ची को कूट के भी डाल सकते हैं। मैंने इकट्ठे पीस लिया, काम आसान हो गया, वरना बारीक बारीक काटने में भी थोड़ा टाइम लगता है। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से पीस लिया, हल्का दरदरा ही है, और इसमें मैंने डाल दिया जब प्याज हल्का सा ब्राउन हो गया तो। उसके बाद इसमें थोड़ी सी हल्दी मैंने डाली है, आधा छोटा चम्मच के पास आसपास धनिया डाला है, थोड़ी सी काश्मीरी लाल मिर्च डाली है कलर के लिए, बस आप इसको मतलब स्किप कर सकते हैं। और आधा छोटा चम्मच ही मैंने पंच फोरन का मसाला, मतलब कलौंजी, पंच फोरन जो पांच तरह के मिक्स होते हैं ना, जिसमें अजवाइन, कलौंजी, राई और मेथी और ये सौंफ होता है, उसी को भून के पिसा हुआ मसाला मैंने रखा है, वो रख डाल दिया। अगर वो आप, आप वो नहीं डालना चाहते हैं ना तो आप थोड़ा सा गरम मसाला डाल सकते हैं, लेकिन हम ज़्यादा करके उसी के साथ बनाते हैं। इसमें हम नमक भी डाल दिए हैं अभी थोड़ा सा, और अच्छे से जब मसाला भून गया है, दो तीन मिनट लगता है भूनने में, उसके बाद मैंने आलू और Baigan को डाल दिया। अब इसके साथ में मैं तीन चार मिनट के लिए अच्छे से भून लेती हूँ, फ्लेवर अच्छे से अंदर तक चला जाएगा और ये आलू अच्छे से गलने भी लगती है।
अब मैं इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दे दे रही हूँ। मतलब अगर आपके पास फ्रेश मेथी है ना तो आप वो डाल दें। आलू मेथी Baigan ki sabji बहुत अच्छी लगती है, मेरे पास नहीं थी तो मैंने अभी यही डाला है। सब्जियाँ कल संडे है तो ज़रूर मैं लेके आऊँगी क्योंकि ख़त्म हो गई है काफ़ी सारी चीज़ें। अब आप इसमें पानी डालकर साइड में आप इसको चढ़ा दें जिससे कि आराम से पकते रहें और बाकी का काम करते रहें। तो मैं आपको साथ में ही चीज़ें दिखा रही हूँ, जैसे सब्जी एक बार बन गया पूरा का पूरा वीडियो, लेकिन मैं बीच बीच में काम कर रही थी। सब्जी के साथ में मैं पराठे का भी तैयारी कर रही थी और भी कुछ कुछ कर रही थी। तो यहाँ पे हरा धनिया डालकर हमारी सब्जी एक अच्छी लटपटी सी बन के रेडी हो गई है, जो कि हम पराठे के साथ खाएंगे। आज मैं बना रही हूँ यहाँ पे Bathua ka paratha। मार्केट में साग वगैरह आ गया है। बथुआ बहुत ज़्यादा healthy होता है हमारे लिए, तो आप इसे ज़रूर खाएं। अब बच्चों को खिलाना थोड़ा मुश्किल होता है, तो मैं यहाँ पे बथुआ में थोड़ी सी लहसुन दो तीन कली डालकर अच्छे से चॉपर में चॉप कर ली हूँ। और यहाँ पे मैं आटे के अंदर ना थोड़ा सा अजवाइन डाल दी हूँ और इसके अंदर घी और हल्का सा नमक डालेंगे। नमक मैं हल्का ही डाल रही हूँ क्योंकि हम सब्जी के साथ इसे खाएंगे। अगर आप इसे सब्जी के साथ नहीं खा रहे ना तो आप इसमें हरी मिर्ची कट करके डाल दें, आप इसके अंदर थोड़े से प्याज कट करके डाल दें तो फ्लेवर और अच्छा हो जाता है। और इस साग को ना हल्का सा चाहिए तो अगर टाइम है तो आप कढ़ाई में हल्का सा भून के भी इस आटे के साथ गूँथ गूँथ सकते हैं। अगर आपके पास टाइम है, मेरे पास नहीं था तो मैं इसको ऐसे ही आटे में गूँथ ली हूँ, ये भी अच्छी लगती है। और ये आटे को थोड़ा सा दो चार मिनट रेस्ट पे छोड़ दीजिए। उसके बाद आप देख रहे हैं कि इसके अंदर मैंने बीच में थोड़ा सा घी लगा दिया, जिससे कि ना रोटी थोड़ी फुली फुली बनती है। जब पराठा इस तरह का बनाते हैं ना तो जो नॉर्मली फूलती नहीं है, तो आप थोड़ा सा अगर घी बीच में लगाकर आटा अगर डस्ट कर देंगे ना तो आपकी रोटी ना थोड़ी फूल जाएगी, पराठे जिसको बोल रहे हैं तो वो थोड़ी फूल जाएगी। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। तो हरी सब्जियां मैं नॉर्मली हर दिन बनाती बनाती हूँ किसी भी तरीके से। इसका साग बनाना था सरसों बथुआ का, बट वो नहीं मिला, टाइम मिला मुझे बनाने का, तो मैंने पराठे के साथ Baigan ki sabji साथ में दिया। तो इस तरीके से आज उनका मैंने लंच बॉक्स रेडी किया और बच्चे को भी यही दिया। बच्चे को भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। आज उसकी छुट्टी थी तो घर पर ही था। और आरव को मैंने दिया है इसके साथ अखरोट की चटनी, पराठे के साथ अखरोट की चटनी। और इनके लिए अभी मैं थोड़ा सा सलाद भी दे दे रही हूँ। तो नॉर्मल सलाद तो मैं डेली देती हूँ, सिर्फ खीरा काट के, लेकिन आज मैं इसके अंदर थोड़े से और चीज़ें डाली, जैसे कि खीरे के अंदर मैं यहाँ पे भुना हुआ जीरा पाउडर, थोड़ा सा काला नम काला नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, साथ में मैं दही दही डाल दे रही हूँ। आप इसके अंदर प्याज भी डाल सकते हैं, लेकिन प्याज मैंने पहले से कट करके पानी में नहीं डाला था, आ, तो थोड़ी कड़वी प्याज थी तो मैंने नहीं डाली। इसके अंदर थोड़ा सा सादा नमक डालकर मैंने मिक्स कर दिया और ये थोड़ी खट्टी दही है और इसको मैंने इस तरह से पैक कर दिया। तो ये इनका आज का सिंपल सा लंच बॉक्स रेडी हो गया, इससे ज़्यादा वो खाएंगे भी नहीं। तो ये सिंपल सी recipe आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। बच्चे भी पराठे आराम से खा लेते हैं। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, लोगों को शेयर कर दीजिएगा।